नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? देखिए, मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ rasgulla ki recipe, Bengali favourite rasgulla recipe kaise banate hain, इस तरीके से हम लोग भी बनाएंगे। देखिए, यहाँ पर मैंने ले लिया एक बाउल शुगर और शुगर में हम डालेंगे दो बाउल चीनी, पानी डालेंगे, सॉरी पानी डालेंगे। और पानी डालने के बाद फिर हम इसको गैस ऑन करके इस तरह से हम चलाएंगे और हम इसको चीनी मेल्ट होने तक हम इसको चलाएंगे इस तरीके से। देखिए, इस तरह हम इसको चलाएंगे और फिर इसको चाशनी बना लेंगे। तब तक हम इसको यहाँ पर हम छेना ले लिए हैं और छेना को इस हथेली को इस पर से हम इसको घिस घिस के हम इसको अच्छे से बिल्कुल मेल्ट करके हम इसको घिसेंगे। बढ़िया सा गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं रहेगा। इस तरह से हम इसको घिसेंगे बढ़िया से। अगर गुठलियाँ रह जाएगा तो हमारा rasgulla अच्छे से नहीं बनेगा। और यहाँ पर ले लिया है ना मैंने काला मिर्च और काली मिर्च को इस तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे बढ़िया से। इसका खुशबू बहुत ही अच्छा लगता है रसगुल्ले में। और, और पंद्रह मिनट हम इसको घिस लेंगे बढ़िया से। इस तरह बिल्कुल बढ़िया सा एक बिल्कुल डो टाइप का बना लेंगे। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच मैदा। मैदा डाल के और दस मिनट हम इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स करना बहुत ही ज़रूरी है और अच्छे से मिक्स करना भी बहुत ही ज़रूरी है। देखिए, अब बन करके रेडी। अब हम इसको इस तरीके से लोइयाँ जैसे बनाएंगे, बॉल्स बना लेंगे हम। रसगुल्ले के बॉल्स इस तरह से हम बना लेंगे बढ़िया से। और देखिए, एक बन करके रेडी, मैं दूसरा बना के दिखा रही हूँ आप लोगों को। ये बनाना बहुत ही इजी है, मार्केट जैसे बन करके तैयार हो जाता है मिनटों में। देखिए, दूसरा बन करके भी रेडी। इस तरह से बाकी सब लोइयाँ हम इस तरह से बॉल्स बना लेंगे। अब देखिए, चाशनी इधर पूरा खौलता हुआ चाशनी में हम इसको डालेंगे। बिल्कुल खौलता हुआ चाशनी में फ्रेंड्स आप लोग डालिए। अगर नहीं खोल रहा है तो ये अच्छे से नहीं बनेगा, टूट जाएगा हमारा rasgulla. देखिए, इस तरीके से खौलता हुआ चाशनी में आप लोग डालिए इस तरह से छोटा छोटा बॉल्स बना के। ये देखिए, डबल साइज का हो जाएगा। जब फूल करके rasgulla बन करके रेडी हो जाएगी सारा, तब हमारा ये जो बॉल्स डबल दो गुना हो जाएगा, बड़ा बड़ा साइज का। और देखिए, सारा बॉल्स हम इसी तरह से डालते जाएंगे इसमें खौलता हुआ चाशनी में इस तरह से। और इसको पंद्रह मिनट हम इसको इस तरह से उबाल लेंगे अच्छे से खौलता हुआ चाशनी में। देखिए इस तरह से।
इस तरह से। अब मैं थोड़ा सा पानी डाल करके चेक कर रही हूँ हमारा rasgulla अच्छे से बना है कि नहीं। इस तरह से देखिए ये सही से बन रही है, अभी बना नहीं। और पंद्रह मिनट हम इसको और उबाल लेंगे अच्छे से, बढ़िया से। rasgulla rasgulla के नाम सुनते ही मुंह में पानी आ रही है फ्रेंड्स। ये देखिए ये हमारा rasgulla अभी बन करके रेडी हो जाएगी दो मिनट में। और थोड़ा सा इसको इस तरह से उबाल लेंगे। देखिए अब हमारा rasgulla बन करके रेडी हो गई है। हम गैस को बंद कर देंगे। अब देखिए ये कितना बढ़िया rasgulla बन करके रेडी हो गई है। इस तरह से देखिए आप लोग भी इस तरह से बनिए, बिल्कुल स्पंजी इस तरीके से आप लोग भी बनाइए। देखिए गरम गरम rasgulla बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, Share एंड subscribe कीजिए। Thank you.